आत्मनमस्ते, मेरा नाम रेटी है, मैं ईरोट से हूँ, मुझको बार बार बीमार पड़ जाती थी, एकदम सुस्त हो जाती थी, और मेरा हाथ पेर फोल्ड नहीं कर सकती थी, फोर साल से, चार साल से मुझको फोल्ड करने के लिए बहुत दिक्कत होता था, नीचे नहीं बेढ बढ़ती थी, कहीं भी जाओ मुझको एक कुर्ची चाहिए होता था, अभी जो इस क्लास अटेंड करने के बाद मेरे एक फ्रणने सुचना दी क्लास के लिए, क्लास अटेंड करने के बाद प्राक्टिस करते करते में बहुत फ्लक्सिबल हो गई, और दसी दिन में यह तो बो से नीचे बैठ सकती हूँ, काम में एक बिसनस में हूँ, मुझको बहुत टाइम नहीं मिलता था, लेकिन अभी यह जो लॉकड़ोन में हम घर में हैं, सर ने इतना कुछ हमको हमारे लिए दुनिया के लिए दिये हैं, उसका प्राक्टिस करते करते, इतना दिन प्राक्टिस हो गए हैं, और हमारा जो सोचने का तरीका है, वो तो बहुत ही डिफरेंट है, दुनिया से डिफरेंट लगता है हमको, क्योंकि गुस्सा जब आता था, तब हम रियाक्ट जैसे अच्छा नहीं करते था, अभी तो गुस्सा आता है, हम हैंडल कर सकते हैं, गुस्से में फर्गियोनेस साधना, इसमें अभी फेस्बुक लाइव सेशन जो आते हैं, उसमें मौनिंग साधना और दोपेर में जो ग्रेट इन्विकेशन आता है, और शाम का जो ओमनेपद में आता है, किस सेशन भी हम मिस नहीं करते, हमारे घरवाले भी इसके लिए बहुत कुश है सबका मेरा मा, बाप और सासु मा, सबका हेल्थ वाइज आर वेरी गूड, मेरा तो स्पाइन एकदम स्ट्रेट हो गया है, फ्लेक्जिबल हो गया है, ये साधना करते करते, लॉक्डाउन में, इसके लिए मैं सर को और योगप्राणा विद्या टीम को, हमारा मेरी ट्रेनर् बहुत आबारी हूँ, धन्यवाद बोलने चाहते हूँ, मैं और मेरा परिवायर धन्यवाद बोलने चाहते हैं, तैंक यू, तैंक यू सर, आत्मा नमास देशा, तैंक यू